Hello students and welcome you all in our online learning platform. BHU BA जो एंट्रेंस है 2021 उसके रिगार्डिंग हम लोग previous year question solution series को स्टार्ट किए हैं, जिसका ये तीसरा वीडियो है। दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। तो अभी हम लोग 2020 का जो क्वेश्चन पेपर है उसको सॉल्व कर रहे हैं और अच्छे से एक्सप्लेन करके सॉल्व कर रहे हैं। आपके फ्यूचर में जो एंट्रेंस होने वाले हैं यानी 2021-22 जो भी हैं, हम देखेंगे कि उनमें कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, उन्हीं क्वेश्चनों के आसपास से कैसे क्वेश्चन फॉर्मेशन हो सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इससे पहले मैंने आपसे सेकेंड वीडियो में एक क्वेश्चन पूछा था, एक क्या मैंने दो क्वेश्चन आपसे पूछे थे। एक पूछा था अरुणाचल प्रदेश के तीन जो टाइगर रिजर्व हैं वो बताने हैं, और आपको बताना था काजीरंगा, काजीरंगा जो है टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर है। तो ये चीज़ें आप ये इन दोनों चीज़ों के आपको जवाब देने थे। तो आप लोगों ने बहुत ही अच्छे जवाब दिए हैं, आप लोगों के बहुत ही अच्छे कमेंट्स आए हुए हैं, आपके बहुत ही अच्छे जवाब आए हुए हैं। तो आपके जो आंसर्स हैं बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएबल हैं, मैं प्रशंसा करता हूँ आप सभी के आंसर्स की। ओके, तो आपने बहुत ही अच्छे आंसर्स दिए हैं, लेकिन ये चार आंसर्स बहुत ही अच्छे थे। ओके, तो सभी आंसर्स में से ये चार आंसर्स बहुत ही बढ़िया थे। अच्छे क्यों थे? क्योंकि मैंने पूछा था कि तीन टाइगर रिजर्व और उसके बाद काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर है। ओके, लेकिन इन्होंने एडिशनल चीज़ें भी लिखी, उन उस कुछ उस आंसर के बारे में कुछ एडिशनल चीज़ें लिखी। जैसे यहाँ पे काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है। ओके, तो ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आप उसी आंसर से रिलेटेड अगर कोई एडिशनल पॉइंट जो इंपॉर्टेंट हो तो वो आप लिख सकते हैं, जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। नहीं आप एकदम बहुत ही ज़्यादा डिटेल लिखने लगे, आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो इंपॉर्टेंट होना चाहिए, उसे ही आप लिखें और उसे ही आप याद रखें। तो ऐसे आप लिखेंगे तो आपको याद भी हो जाएगा और आसानी भी होगी। तो ये चार आंसर्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तो आप लोग भी नेक्स्ट भी आप भी जो मैं इस वीडियो में क्वेश्चन पूछूंगा आप लोग ट्राई करना कि उसका आप अच्छे से आंसर दो, और उसके बारे में जो भी इम्पोर्टेंट जो भी मैं पूछूंगा उसके बारे में जो भी इम्पोर्टेंट आपको पता होगा वो सारी चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में एक ही कमेंट में लिख दो। ओके, चलिए देखते हैं आ, आज के क्वेश्चंस को। उससे पहले अगर आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है आज का, which blood group type is called as universal donor. Okay, यहाँ से दो तरीके के क्वेश्चन फॉर्मेशन हो सकते हैं, देखते हैं कौन कौन से हो सकते हैं। पहला हो सकता है यूनिवर्सल डोनर का जो कि है ओ, तो यहाँ सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, टाइप ओ। यूनिवर्सल डोनर क्या है, टाइप ओ। और दूसरा यहीं पे आ, हो सकता है 2021 के एंट्रेंस में पूछ ले यूनिवर्सल रिसीवर कौन सा है, सर्वग्राही। ओके, यूनिवर्सल डोनर का मतलब होता है सर्वदाता, यूनिवर्सल रिसीवर का मतलब होता है सर्वग्राही। तो सर्वग्राही ब्लड ग्रुप पूछेगा तो वो ए बी ब्लड ग्रुप जो है ये सर्वग्राही ब्लड ग्रुप है। ओके, ये आपको क्लियर होना चाहिए। तो ये दो ब्लड ब्लड ग्रुप आपको पता चल गए। सबको दे कौन सकता है, सबको ब्लड कौन देगा, ओ देगा। सबसे ब्लड कौन लेगा, ओ ए बी लेगा। ए बी सबसे ब्लड लेगा, ओ सबको ब्लड देगा। इससे आपको याद रखना है, ओ सर्वदाता, ए बी सर्वग्राही। यहाँ मैंने आपके लिए लगा दिया है चार्ट, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ओ जो है ये सबको दे रहा है गिफ्ट्स रिसीव, ए बी जो है ये सबसे रिसीव कर रहा है, ले रहा है। ओके, तो यहाँ पे ये सर्वदाता है, ये सर्वग्राही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, World Health Day celebrated on, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन आया था वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है सेवेंथ अप्रैल को। ओके, आई थिंक मुझे रिमेंबर है 2020 के जो एंट्रेंस में कम से कम दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे सिर्फ डेज से रिलेटेड, इंपॉर्टेंट जो डेज हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे। ऐसे में आपको क्या करना है, चीज़ें याद करने में काफ़ी ज़्यादा लेंदी होती हैं, तो आपको कैसे करना है, जैसे ही यहाँ पे अप्रैल आपको दिखा, अप्रैल में पूछा गया है, तो कहीं भी अप्रैल एमसीक्यू में आपको दिख जाए, ओके, अप्रैल आपको दिख जाए तो अप्रैल के जितने भी महत्वपूर्ण दिवस हैं उनको तुरंत रिवाइज कर डालना चाहिए। तो चलिए देखते हैं अप्रैल के कुछ महत्वपूर्ण दिवस जिन्हें आप इग्नोर नहीं कर सकते, और भी अप्रैल में बहुत सारे महत्वपूर्ण दिवस हैं। ओके, फिफ्थ अप्रैल क्या मनाया जाता है? National maritime day. Seventh April world health day. Tenth April world homeopathy day. Seventeen April world haemophilia day. Twenty fourth April panchayat Diwas. Okay, तो इन ये जो जितने दिवस मैंने लिखे हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। ओके, और भी आपके बहुत ज़्यादा डेज़ हैं अप्रैल में, तो उन्हें भी आप याद कीजिए। तो जैसे ही अप्रैल आ जाए कहीं भी एमसीक्यू में तो आप तुरंत अप्रैल के जितने भी महत्वपूर्ण दिवस हैं उनको रिवाइज़ कर दीजिए। ओके, तो ये चीज़ें आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। तो I hope ये आपको क्लियर हुआ होगा। वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? सेवनटीन्थ अप्रैल को, सात अप्रैल को। ओके, यहाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following vitamin is water soluble. दो तरीके के विटामिन होते हैं, एक होता है वाटर सॉल्यूबल यानी जो जल में घुलनशील होते हैं, एक होता है फैट सॉल्यूबल जो वसा में घुलनशील होते हैं। ओके, तो इनको हम याद कैसे रखेंगे? इनको याद रखने के लिए जैसे फैट सॉल्यूबल को हमें याद रखना है तो फैट सॉल्यूबल के विटामिन के ई डी ए, ओके, ये विटामिन क्या होते हैं? ये फैट सॉल्यूबल होते हैं। मैं इसको ऐसे भी ले सकता था ए डी ई के, इस ऐसे भी लिख सकता था, लेकिन ये मैंने लिखा है क्योंकि यहाँ पे मेरा पर्पज़ है आपको ये चीज़ याद कराना है। कीड़ा, अगर आपको ये नहीं याद हो रहा तो आप एक वर्ड याद कर लीजिए, जो कीड़ा है वो फैट सॉल्यूबल है, यानी वसा में घुलनशील क्या है? कीड़ा है। ओके, कीड़ा, आप तो वर्ड आपको याद हो गया कीड़ा, यानी के ई डी ए, ये जो विटामिन होंगे ये फैट सॉल्यूबल होंगे। वहीं वाटर सॉल्यूबल जो इनको छोड़ करके जो विटामिन बचे हुए हैं यानी बी और सी, बी और सी जो विटामिन बचे हुए हैं ये क्या होंगे? ये वाटर सॉल्यूबल होंगे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? विटामिन इज़ वाटर सॉल्यूबल, तो पूछा गया है कौन सा होगा, तो विटामिन सी होगा, और इसके अलावा विटामिन जो बी है वो भी हमारा वाटर सॉल्यूबल होगा। और भी हम ऑप्शंस के बारे में जानते हैं और देखते हैं। तो विटामिन ए, ये इस ऑप्शन से क्या हमारा तात्पर्य रहेगा, तो इसमें आपको याद करना है विटामिन ए की कमी से क्या हो जाता है, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाते हैं, यानी रतौंधी रोग हो जाता है। विटामिन डी की कमी से रिकेटस रोग हो जाता है बच्चों में, ऑस्टियोमलेशिया जो है वो वयस्कों में हो जाता है, यानी सूखा रोग जिसे हिंदी में बोलते हैं। विटामिन ई की कमी से जो रिप्रोडक्शन लेवल होता है, यानी रिप्रोडक्शन जो जनन क्षमता होती है, इसमें कमी आने लगती है। ओके, और विटामिन सी क्या है? विटामिन सी खट्टे फलों में पाया जाता है, खट्टे फलों में विटामिन सी पाया जाता है। तो आज का आपका क्वेश्चन है, आपको ये जितने भी विटामिन हैं, जितने भी विटामिन हैं, हो सके तो विटामिन के भी यहाँ पे ऐड कर लीजिए आप लोग, विटामिन के, ओके, विटामिन के भी ऐड कर लीजिए। इनका आपको रासायनिक नाम बताना है, ओके, जो साइंटिफिक नेम है इनका, ये आपको कमेंट करना है। तो ये आज का क्वेश्चन है आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मैंने लिख दिया है, यहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं, मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराने की पूरी कोशिश करूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following regime the rolling plan was introduced in India. पूछ रहा है रोलिंग प्लान जो है, जब मैंने आपको इकोनॉमिक्स पढ़ाई थी तो मैंने आपको बताया था रोलिंग प्लान के बारे में। तो रोलिंग प्लान किसके शासनकाल में आया था? तो ये आया था जनता पार्टी के शासनकाल में। जनता पार्टी के शासनकाल में रोलिंग प्लान आया था। अब रोलिंग प्लान के पीछे कब से कब तक था? 1978 से 1980 तक ये था rolling plan. Rolling plan Janata party के शासनकाल में आया था। उस समय जनता पार्टी के चीफ कौन थे, यानी हम कह सकते हैं इसको लीड कौन कर रहे थे, तो मोरारजी देसाई जी थे। मोरारजी देसाई जी उस समय लीड कर रहे थे। 1978 से 1980 के बीच में रोलिंग प्लान आया था। किस पर ये बेस्ड था? तो ये आपने एक बुक सुनी होगी, Asian drama, Asian drama, okay, Asian drama जो कि गुन्नार मिर्डल की बुक है, उस पर बेस्ड था हमारा रोलिंग प्लान। तो इस ये आपको क्लियर हुआ, रोलिंग प्लान 1978 टू 1980 जनता पार्टी के शासनकाल में मोरारजी देसाई जी लीड कर रहे थे। एशियन ड्रामा गुन्नार मिर्डल, ये आपको बुक याद रखनी है, बुक सेक्शन में ये पूछ सकता है आपको। ये मैंने रोलिंग प्लान के बारे में लिख भी दिया है, यहाँ से आप पढ़ सकते हैं। ओके, मैं टेलीग्राम पे पीडीएफ प्रोवाइड कराने की कोशिश करूँगा, मैं बात करूँगा, क्योंकि अभी हम लोग एक जगह पे एकत्रित नहीं है, लॉकडाउन की वजह से हम लोग इधर उधर हो गए हैं, मतलब हम सब लोग अपने घर से वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, तो अभी ये चीज़ें संभव नहीं हो पा रही हैं, लेकिन बहुत ही जल्द हो जाएंगी। तो ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, arrange in following state in descending order in terms of their population as per 2011 census. Okay, 2011 की जनगणना के जो दृष्टिकोण से है, हमको इनको अवरोही क्रम में लगाना है। क्वेश्चन काफ़ी ट्रिकी था। ओके, तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके लेवल पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन है। जनरली जो भी स्टूडेंट होता है वो याद करता है कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ की है, उत्तर प्रदेश की। लेकिन यहाँ पे अब एक ऑर्डर पूछ लिया है, तो ऑर्डर के लिए आपको कम से कम टॉप थ्री तो याद होने ही चाहिए। देखिए यहाँ पे सबसे पहला क्या होगा, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश जो होगा ये सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड होगा, तो सबसे पहले क्या आना चाहिए, ऑप्शन डी। तो इसमें आ रहा है सबसे पहले डी, इसमें आ रहा है सबसे पहले डी, तो थर्ड और वन इसको एलिमिनेट कर दीजिए। ओके, अब कंपटीशन में कौन बच गया, सेकंड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन। उसके बाद दूसरा जो है वो महाराष्ट्र राज्य आ जाएगा। दूसरा सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ रहती है, महाराष्ट्र राज्य में रहती है। तो उसके डी के बाद सी आना चाहिए, इसमें भी नहीं आ रहा है, इसमें नहीं आ रहा है तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। इसमें आ रहा है तो ये क्या हो गया, ये सही हो गया, यानी टॉप टू से ही आपका काम चल गया। तो मिनिमम टॉप थ्री इन सभी चीज़ों में आप याद करके चलिए, टॉप तीन जनसंख्या ऊपर से नीचे से कौन से राज्य हैं, तो ये चीज़ें आपको याद करनी पड़ेंगी। तो यहाँ पे सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, D C B A. Okay, D C B A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to 2011 census which of the following union territory had the highest literacy rate.
एक ही टॉपिक से दो क्वेश्चन पूछा इसने और लगातार दो क्वेश्चन पूछा। ओके, तो आप सोच सकते हैं कुछ जो टॉपिक्स हैं, की टॉपिक्स हैं, उनको आप पढ़ के रखिए। ओके, जैसे जनसंख्या हो गया, 2011 सेंसस हो गया, ये सब की टॉपिक्स हैं, यहाँ से क्वेश्चंस बनते ही हैं। दिवस हो गया, तो ये सब आपको नंबर दे के जाएंगे। ये सब आप नंबर, ये आप अगर इसे अच्छे से याद कर लेंगे तो नंबर आपके कहीं नहीं कटने। तो ये सब की टॉपिक्स हैं। ओके, इनको एक जगह नोट करके रखिए कि इनको आपको पढ़ना है, बार बार रिवाइज करना है, क्योंकि क्वेश्चन फॉर्मेशन इन्हीं के आसपास से होता है। क्वेश्चन था किस संघ शासित राज्य में साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है? तो लक्षद्वीप जो है, जिसकी जो कैपिटल की बात करेंगे तो क्या है, कवरावती। कवरावती इसकी कैपिटल है। ओके, यहाँ पर साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है, कितनी है तो 92.3% यहाँ की लिटरेसी रेट है। अगर स्टेट की बात करेगा प्रॉपर तो स्टेट है हमारे यहाँ केरला, केरला स्टेट की बात करेगा और यूनियन टेरिटरी की बात करेगा तो लक्षद्वीप जो है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। करंट सिनेरियो में देखें तो यहाँ पे अभी एंटी गुंडा एक्ट आया था, एंटी गुंडा एक्ट आया था और अभी लक्षद्वीप में काफ़ी कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे इधर उधर चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपको करंट अफेयर में पढ़नी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए एक और क्वेश्चन आया आपका 2020 के एंट्रेंस में दिवस से रिलेटेड। दिवस था नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, राष्ट्रीय बालिका दिवस। राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 जनवरी को मनाया जाता है। तो चलिए हम जनवरी के जितने भी दिवस हैं उनको रिवाइज करते हैं एक बार। जनवरी के महत्वपूर्ण दिवसों में 4 जनवरी लुइस ब्रेल दिवस, 12 जनवरी नेशनल यूथ डे इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, काफ़ी एग्जाम्स में पूछा गया है। 15 जनवरी आर्मी डे, चौबीस जनवरी national girl child day, twenty fourth जनवरी यानी 25 जनवरी नेशनल वोटर्स डे, राष्ट्रीय मतदाता दिवस। 30 जनवरी को तीन दिवस मनाए जाते हैं, एक शहीद दिवस, दूसरा लिप्रोसी प्रिवेंशन डे, कुष्ठ निवारण दिवस, सर्वोदय डे यानी सर्वोदय दिवस मनाया जाता है। तो ये आपको जनवरी के जितने महत्वपूर्ण दिन हैं इनको आपको रिवाइज करना है। और भी बहुत सारे जनवरी में डेज़ हैं जो मनाए जाते हैं, लेकिन ये सबसे इम्पॉर्टेंट हैं जिन्हें आप स्किप नहीं कर सकते। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हिंदी वालों के लिए है, जिन्होंने लैंग्वेज पेपर में, लैंग्वेज पेपर में दो होता है कि आप इंग्लिश ले सकते हैं, आप एक हिंदी ले सकते हैं। ओके, दोनों अपने लेवल पे बहुत ही ज़्यादा अच्छे सब्जेक्ट हैं, दोनों में आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप हिंदी में ज़्यादा स्कोर करेंगे, इंग्लिश में कम स्कोर करेंगे। तो जिसमें आप हंड्रेड परसेंट अपना दे सकते हैं, जो आपको अच्छा लगता है आप वही लीजिए। ओके, हिंदी अच्छी लगती है तो हिंदी लीजिए, नहीं तो इंग्लिश लीजिए। तो यहाँ पे है बिहारी लाल किस युग के कवि हैं? तो यहाँ पे बिहारी लाल जी जो हैं ये रीतिकाल के कवि हैं। रीतिकाल को हम लोग तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं, रीत सिद्ध, रीत सिद्ध, रीत मुक्त और उसके बाद रीतबद्ध। रीतबद्ध में केशवदास, चिंतामणि आदि आ जाते हैं। केशवदास के बारे में एक फैक्ट याद रखिएगा, इनको कठिन काव्य का प्रेता कहा जाता है। कठिन काव्य का प्रेता कहा जाता है, किसने कहा था? तो रामचंद्र शुक्ल जी ने इनको कहा था। रीति सिद्ध में आ जाते हैं हमारे ओनली वन बिहारी जी, बिहारी जी आ जाएंगे और इन्होंने क्या लिखा है? बिहारी सतसई जो है इन्हीं की रचना है। रीति मुक्त में घनानंद, आलम बोधा, ये सभी लोग आ जाएंगे। तो आपको क्लियर हुआ बिहारी जी किससे रिलेटेड है? रीतिकाल से रिलेटेड है। रीतिकाल को उत्तर मध्यकाल, अलंकृत काल, श्रृंगार काल, इन सभी नामों से जाना जाता है। श्रृंगार काल किसने कहा था इसे? तो विश्वनाथ प्रसाद जी ने इसको श्रृंगार काल कहा था। तो रीत काल के बारे में ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई। बिहारी जी रीति सिद्ध रीत काल के बिहारी सतसई इनकी महत्वपूर्ण रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विनय पत्रिका किसकी रचना है? ओके, विनय पत्रिका किसकी रचना है? तो विनय पत्रिका जो है ये तुलसीदास जी की रचना है। तुलसीदास, इनके बारे में तो आप सभी लोग जानते ही होंगे। तुलसीदास के और भी इंपॉर्टेंट रचनाओं के बारे में मैंने यहाँ पे लिखा है, जैसे रामचरित, गीतावली, कवितावली, विनय पत्रिका, दोहावली, कृष्ण गीतावली, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, वरवय रामायण, रामाज्ञा प्रश्नावली, रामलला नहछू, वैराग्य संदीपनी, ये तुलसीदास जी की महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। इस साल जैसे विनय पत्रिका पूछा है तो बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि विनय पत्रिका 2021 में ना पूछे, क्योंकि 2020 में वो पूछ चुका है और बैक टू बैक वही चीज़ें नहीं पूछेगा। तो लेकिन यहाँ पे क्या प्रोबेबिलिटी बनती है कि गीतावली पूछ ले, तुलसीदास की कोई और रचना पूछ ले। तो आपको ये एक्सप्लेन करके पढ़ने का यही फ़ायदा है, ओके, कि उसी के आसपास से क्वेश्चन बनाएंगे तो वो आप लोग ईजिली अटैम्प्ट कर पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिय प्रवास किसकी रचना है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। प्रिय प्रवास बहुत ही ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन एक हिसाब से मैं कह सकता हूँ हिंदी वालों के लिए। क्वेश्चन है, प्रिय प्रवास किसकी रचना है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध जी की रचना है ये प्रिय प्रवास। ओके, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध के बारे में और भी चीज़ें हम जानेंगे, इनकी और रचनाओं के बारे में जानते हैं। तो इनका जन्म पहले जान लीजिए, इनका निजामाबाद आजमगढ़ में जन्म हुआ था इनका। ओके, तो इनकी रचना है प्रिय प्रवास। प्रिय प्रवास को खड़ी बोली का पहला महाकाव्य कहा जाता है। खड़ी बोली का पहला महाकाव्य नोट कर लीजिए। वैदेही वनवास, इसमें करुण रस की प्रधानता है, करुण रस की प्रधानता है। उसके बाद परिजात, चुपते चौपते, चौखे चौपदे, रस कलश, अधखिला फूल, ठेठ हिंदी की ठाठ, रुक्मणी प्रणय, ये सारी जो रचनाएं हैं ये अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध जी की रचनाएं हैं। तो ये भी आप अच्छे से नोट कर लीजिए। ओके, तो ये आपका यहाँ पे हिंदी सेक्शन ख़त्म होता है। अब हम मैथ सेक्शन की ओर चलेंगे। अभी मैं आपको ज़्यादा जी के जी एस के क्वेश्चंस करा रहा हूँ। मैथ के क्वेश्चंस आपको बोर्ड पे कराए जाएंगे, अच्छे से कराए जाएंगे, क्योंकि बोर्ड पर आपको अच्छे से समझ में आएगा। ओके, तो बहुत जल्द हम लोग बोर्ड पर भी आएंगे और मैथ के क्वेश्चनों को आपको बोर्ड पे अच्छे से समझाया जाएगा। यहाँ पे कुछ ही क्वेश्चंस मैं आपको मैथ के समझा रहा हूँ। ओके, तो चलिए मैथ वाले सेक्शन पे चलते हैं। मैथ का सेक्शन है, if the radius of a circle is decreased by fifty percent, decreased by fifty percent, find the percentage change in his area. Okay, किसी वृत्त की त्रिज्या में पचास परसेंट की कमी आ रही है तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत का परिवर्तन आएगा। क्वेश्चन इसमें आपको ऐसे कोई भी क्वेश्चंस आएंगे। देखिए जो क्षेत्रफल होता है ये टू डायमेंशनल होता है, ओके, और जो एरिया होता है थ्री डायमेंशनल होता है। आप कभी भी क्षेत्रफल जैसे अभी आप क्षेत्रफल में पढ़ेंगे तो आर स्क्वायर, मान लीजिए किसी चीज़ का क्षेत्रफल जैसे आर स्क्वायर हो जाएगा। अब वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, Pi r square, pi r square. तो आर यहाँ पे कितने बार है, दो बार है, आर इंटू are. तो ये कितने डायमेंशंस का है, दो डायमेंशंस का है। तो इसके लिए आपको ये चीज़ याद रखना है, x plus y plus x into y upon hundred, ये फार्मूला आपको याद रखना है, ये आपको लगाना है, आंसर तुरंत आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चनों में जहाँ भी बोले कमी हो रही है और बढ़ रहा है, ऐसी चीज़ों में आंसर्स ये फार्मूला आप लगाएंगे तो तुरंत आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए पचास परसेंट की कमी हो रही है तो आर इंटू are होता है तो सक्सेसिव कमी हो रही है, पचास की कमी होगी फिर पचास की कमी होगी, ओके, तो माइनस पचास। तो यहाँ पे x के जहाँ पे क्या रखना है हमको, माइनस पचास, y के जहाँ पे क्या रखना है, माइनस पचास। इसके बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन वो सारे तरीके आप आपसे बोर्ड पे डिस्कस किए जाएंगे, ओके। तो मैथ आपको अच्छे से बोर्ड पे पढ़ाई जाएगी। तो यहाँ पे देख लेते हैं इसका एक एक तरीका हम लोग देख लेते हैं, और भी बहुत सारे तरीके मैं आपको बताऊंगा इसके जिससे आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एक हम मेजर तरीका इसका देखते हैं। तो x plus y plus x upon x into y upon hundred, तो इसमें x की जगह पे हम लोग क्या रखेंगे, माइनस फिफ्टी। तो दो डायमेंशंस का है तो y के जगह पर भी हम लोग क्या रखेंगे, माइनस फिफ्टी। तो यहाँ पे देखिए x के जगह माइनस फिफ्टी, y के जगह minus fifty, minus plus minus हो गया। यहाँ पे माइनस माइनस हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो वो प्लस हो जाएगा, ओके। तो ये क्या हो गया, प्लस हो गया। तो यहाँ पे हम लोग ये माइनस माइनस ऐड हो जाएगा तो ये हंड्रेड हो गया, और उसके बाद ये प्लस ये इसको हम लोग जब मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा पच्चीस सौ अपान सौ। तो इससे कैंसिल हो जाएगा, टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कैंसिल, तो minus hundred plus twenty five plus twenty five, तो ये क्या बन जाएगा आंसर, सेवेंटी फाइव, वो भी किसका, माइनस का। यानी जो एरिया होगा minus seventy five, minus seventy five जो है वो डिक्रीज करेगा, यानी माइनस सेवेंटी फाइव परसेंट जो है वो डिक्रीज करेगा। इस क्वेश्चन को लगाने का एक दूसरा भी तरीका है, इस तरीकों को, को भी आप लोग देख लीजिए, ओके। तो मैंने आपको बताया कि पाई वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, pi r square, okay. R यहाँ पे टू टाइम्स है, दो बार है। तो यहाँ पे पचास परसेंट को हम लोग क्या लिख सकते हैं, पचास परसेंट को हम लोग लिख सकते हैं one upon two, okay. One upon two कैसे लिखेंगे, यहाँ पे हंड्रेड कर देंगे तो फिफ्टीन ये हो जाएगा one upon two, one upon two लिख सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जब पहले जो वृत्त की त्रिज्या थी दो थी, अब वो एक कम हो गई, एक कम हो गई दो में से तो कितनी बची, एक। तो यानी पहले दो थी और अब कितनी बची, एक बची। उसके बाद फिर आर स्क्वायर है यानी दो बार डिक्रीज़ होगा, ओके, दो बार डिक्रीज़ होगा। तो यहाँ पे फिर फिफ्टी डिक्रीज़ होगा, तो फिफ्टी डिक्रीज़ होगा तो इसका वन पॉइंट टू, यानी पहले दो थी फिर एक हो गई। अब यहाँ से हम लोग करेंगे तो दो को दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर आ जाएगा, वन को वन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वन आ जाएगा, ओके। तो यहाँ तक आपको समझ में आया कितना हो गया, फोर वन यहाँ आया, यानी यहाँ पे डिक्रीज़ कितना हुआ, यहाँ पे डिक्रीज हुआ माइनस थ्री का, माइनस थ्री का डिक्रीज कितने से हुआ, चार से सीधा एक हो गया, चार से क्या हो गया, एक हो गया, यानी तीन का डिक्रीज हुआ, तीन की कमी हुई, किस पर हुई, चार पे हुई। और उसके बाद इसको हंड्रेड कर देंगे हम लोग परसेंटेज में बनाने के लिए। तो इससे हम लोग करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को जो हम थ्री से करेंगे तो आ जाएगा seventy five percent. Okay, seventy five percent. और भी बहुत सारे तरीके हैं इसको सॉल्व करने के लिए, लेकिन लेकिन ये दो तरीके सबसे ईजी हैं। ओके, आई होप ये तरीके आपको समझ में आए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम लोग। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, and the ratio of the man's age to his son age is four ratio one, the product of their ages is one ninety six, the ratio of their ages after five years will be. Okay, पूछ कह रहा है एक व्यक्ति के उम्र का अनुपात और उसके पुत्र का पुत्र से फोर रेशियो वन है। फोर रेशियो वन का मतलब कि अगर आपके पिता इस समय चालीस साल के हैं तो आप इस समय दस साल के हैं। ओके, तो ये हो जाता है फोर रेशियो वन का अनुपात। उन दोनों की उम्र का गुणनफल एक सौ छियानबे है, पाँच वर्ष के बाद उनके उम्र में अनुपात क्या होगा। तो चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो पहले जो रेशियो दिया हुआ है, ओके, रेशियो दिया हुआ है फोर रेशियो वन, जो भी पिता हैं और उसके सन है, ओके, तो उनका रेशियो क्या है, four ratio one, four ratio one है। तो इसको हम लोग इसको एक नियतांक में हम लोग मानेंगे कि इसको रेशियो लगा लेते हैं। ओके, रेशियो लगा लेते हैं कि ये फोर रेशियो है, ये वन रेशियो है, इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। उसमें दिया गया है प्रोडक्ट जो है इन दोनों का प्रोडक्ट जो है वन नाइन्टी सिक्स है। आर के जगह आप एक्स भी मान सकते हैं। ओके, एक्स जनरली सब लोग मानते हैं, लेकिन रेशियो वाले में आप लोग आर मान लीजिए, ये भी बहुत ही ज़्यादा समझने लायक है, क्योंकि कभी-कभी ना ये चीज़ आपको प्रैक्टिस करते करते पड़ जाएगा आदत, तो आप आर मानेंगे ही नहीं, ऐसे ही कर देंगे, तो ये आपको टाइम कंज्यूम नहीं होगा ज़्यादा आपका। तो यहाँ पे चार, चार ratio into one ratio is equal to one ninety six, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। ओके, ये मैंने अपने आप से नहीं किया, क्वेश्चन में दिया हुआ है। जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो जो हमारा आर का जो मान आएगा, आर का मान आएगा सेवन, are का मान आएगा सेवन। अब पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है कि आज से पाँच साल बाद, यानी अभी आपकी एज चालीस है और उसके बाद अभी आपके पिताजी की एज चालीस है और आपकी एज दस है, लेकिन आज से पाँच साल बाद कितनी होगी आपकी एज, पंद्रह हो जाएगी, आपके पिताजी की एज कितनी हो जाएगी, पैंतालीस हो जाएगी। तो लेकिन पहले हमें करंट एज निकालना है, अभी हमको पता नहीं है कि उनकी एज कितनी है। तो यहाँ पे आर मैंने आपको दिया था फोर are और वन आर, यहाँ पे हमने माना था ना, तो फोर are से हमको पता चल जाएगा कि पिताजी की एज कितनी है, अट्ठाईस है, और पुत्र की एज कितनी है, सेवन है। यानी पिताजी जो हैं इस समय अट्ठाईस साल के हैं और जो पुत्र है वो सात साल का है। अब इनमें पाँच साल और जोड़ दीजिए, अगर हम अट्ठाईस में पाँच साल जोड़ेंगे तो तैंतीस साल, यानी हम लोग भविष्य में जा रहे हैं, भविष्य में उनकी उम्र का पता लगा रहे हैं। तो पिता जो है अट्ठाईस साल के हो जाएंगे पाँच साल बाद, और पुत्र जो है सात साल का है और पाँच साल बाद वो बारह का हो जाएगा, यानी पुत्र बारह साल का हो जाएगा, पिता जो है तैंतीस साल का हो जाएगा। और इनमें हम रेशियो निकालेंगे तो ये आ जाएगा थ्री से हम जब इसको काटेंगे तो इलेवन रेशियो फोर आ जाएगा, इलेवन रेशियो फोर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा इसका सही आंसर, और यहाँ पे ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा। तो I hope आपको क्लियर हुए हैं क्वेश्चन।
आपको ये क्वेश्चन मैथ का, ये क्वेश्चन मैथ का समझ में आया होगा अच्छे से। मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, लेकिन ये चीज़ें आपको बोर्ड पे और अच्छे से समझ में आएंगी। तो मैथ का जो पोर्शन है वो आपको बोर्ड पे कवर कराया जाएगा, आप इसके लिए बिल्कुल भी चिंता ना करें। ओके, तो I hope ये आपको अच्छे से समझ में आया। तो मैं एक बार क्वेश्चंस को रिपीट कर दे रहा हूँ जो मैंने क्वेश्चन आज के लिए पूछे हैं आपको, जिनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है ए और उसके बाद सी, उसके बाद डी और उसके बाद ई, और हो सके तो आप के का भी, ये आपके लिए ऑप्शनल है, आप दे सकते हैं भी नहीं भी दे सकते हैं। ए सी डी ई, इनका हम इन विटामिनों का क्या बताना है आपको, रासायनिक नाम, नाम साइंटिफिक नेम बताना है, वैज्ञानिक नाम, रासायनिक नाम आपको बताना है। ओके, इनका रासायनिक नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो ये आज का क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। जिसका आंसर सबसे अच्छा होगा उनके क्वेश्चन, उनके आंसर्स को अप्रिशिएट किया, किया जाएगा हमारी टीम द्वारा। और वीडियो के बारे में आपकी कोई भी राय हो, सजेशंस हो, या आप कोई भी सजेशन आप देना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Okay, till then keep watching BHU Pathshala.